Hello everyone, welcome to FiSC. आज का video हमारी IPO series का पहला video है। तो इसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से हम अपना listinggain बढ़ा सकते हैं या एक श्योरिटी से हम देख सकते हैं कि अगर मैं IPO में अप्लाई कर ही रहा हूँ तो मुझे श्योर श्योर प्रॉफिट हो। जैसा आपने अभी रिसेंटली देखा होगा कि पेटीएम का एक IPO आया था, लोग काफ़ी उसको बहुत ज़्यादा हाइप बनाए थे, लेकिन रियलिटी में उससे काफ़ी लोगों को, स्पेशली रिटेल इन्वेस्टर्स को लॉस हुआ था। तो ये जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि हमें किस तरह के IPOs में इन्वेस्ट करना चाहिए सो that हमारा चांस जो हो listinggain का वो ऑलमोस्ट श्योर शॉट हो। एंड इवन if अगर श्योर शॉट नहीं भी है तो भी हमें उतना ज़्यादा लॉस ना हो कि हम बिल्कुल बर्बाद हो जाए या एकदम हाफ ऑफ प्राइस पे पहुंच गया या 25% लॉस लिस्टिंग के दिन ही हो गया। तो उस तरह की चीज़ें से हम कैसे बच सकते हैं वो मैं इस video में बताऊंगा। और इसको मैंने IPO series का नाम इसलिए दिया है क्योंकि आने वाले वीडियोस में जो भी नए IPOs आएंगे हम उसको आपके सामने रखेंगे कि इसका एनालिसिस क्या कहता है and long term plus listinggain के लिए ये सही है या नहीं। तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए सो that आप किसी भी IPO के एनालिसिस को और फ्यूचर में होने वाले स्टॉक एनालिसिस को मिस ना करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नाउ सबसे पहले IPO को प्रॉफिटेबल है या नहीं वो कैसे हम आइडेंटिफाई करते हैं। तो एक तो क्या है कि आपको हमेशा ओवर सब्सक्राइब्ड IPOs में इन्वेस्ट करना चाहिए और जब भी अंडर सब्सक्राइब्ड IPO है तो उसमें कभी इन्वेस्ट ना करें। तो ये तो आपको ऑलरेडी समझ जाना चाहिए कि ये एक रूल नंबर वन है कि अगर सब्सक्राइब, सब्सक्रिप्शन स्टेटस में आ रहा है कि वन टाइम से कम सब्सक्राइब है मतलब वो अंडर सब्सक्राइब हुआ, और वन से ज़्यादा है मतलब वो ओवर सब्सक्राइब्ड हुआ। तो जब भी अगर वो वन से कम है तो उसमें तो आपको बिल्कुल करना ही नहीं है। वन से ज़्यादा हुआ तो उसके अंदर आप कर सकते हैं, लेकिन कब कर सकते हैं वो मैं आपको अब आगे जाके समझाऊंगा। तो सबसे पहले एक एग्जांपल हम ले लेते हैं कार ट्रेड के IPO का। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये IPO जो है वो 20 टाइम्स सब्सक्राइब हुआ था, यानी कि एक शेयर के लिए 20 लोगों ने अप्लाई किया इस तरह से। और उसमें भी आप देखेंगे कि यहाँ पे रिटेल इंडिविजुअल ने सिर्फ 2.75 टाइम्स सब्सक्राइब किया, जबकि इंस्टीट्यूशनल और क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल ने इसे 40 और 35 टाइम्स सब्सक्राइब किया है। तो इसका मतलब ये होगा कि जब आप देखेंगे कि मार्केट में जो, अ, इसकी लिस्टिंग के बाद गेन होने वाला है कि कितने पे इस प्राइस को लिस्ट किया जाए इस IPO को, तो वो डिसीजन जो होगा वो ये 20 टाइम्स देख के लिया जाएगा। मतलब काफ़ी अच्छा चांस है कि इसको एक प्रीमियम पे सब्स-, अ, लिस्ट किया जाए। लेकिन यहाँ पे सिर्फ 2.75 रिटेल इंडिविजुअल्स है, तो एक एज ए रिटेल इंडिविजुअल आपके पास क्या चांस है कि रिटेल इन्वेस्टर सिर्फ 2.75 है, तो देयर इज ऑलमोस्ट लाइक 33% से भी ज़्यादा आपके पास चांस है कि आपको वो IPO मिलेगा। तो मिलने का चांस आपका काफ़ी बढ़ गया और प्रॉफिट का चांस भी काफ़ी ज़्यादा है। तो इस तरह के IPO में जहाँ आपको लगे कि रिटेल कैटेगरी कम है और ओवरऑल सब्सक्रिप्शन स्टेटस काफ़ी अच्छा है, वहाँ तो बिल्कुल सब्सक्राइब करना ही चाहिए। ऑलमोस्ट लाइक अगर 10-20 टाइम्स कहीं भी सब्सक्रिप्शन स्टेटस है तो I would say कि बिना ज़्यादा सोचे आप वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं listinggain के लिए।
अब दूसरी तरफ हम एक और अगर स्टेटस देखें तो ये एक अंडर सब्सक्राइब्ड IPO है स्टर्लिंग एंड विल्सन का। यहाँ आप देखेंगे कि एक से कम टाइम्स टोटल सब्सक्रिप्शन हुआ और रिटेल में तो ऑलमोस्ट पॉइंट थ्री हुआ। तो इसमें क्या होता है कि आपको ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट चांस है कि सबको IPO मिल जाएगा, लेकिन क्या होगा कि जब वो लिस्ट होगा तो भी वो अपने जो एक्चुअल रेंज है उससे नीचे पे लिस्ट होगा। या हम ये माने कि एक लॉट है अप्रोक्स टेन शेयर्स का और फिफ्टीन थाउजेंड का टोटल वो लॉट की वैल्यू है, तो उस लॉट के अंदर जो टेन शेयर्स है यानी पर शेयर आपसे फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ मांगे, तो ये जब लिस्ट होने जाएगा तो ये फिफ्टीन हंड्रेड से कम पे हो सकता है। अब वो फोर्टीन हंड्रेड हो थर्टीन हंड्रेड हो वो हम नहीं कह सकते श्योरिटी से, बट ये कम पे होगा इतना हमें पता है। तो इस तरह के आईपीओज में कभी इन्वेस्ट ना करना चाहिए। का, उसका एक और रीज़न है कि even if you are thinking कि आपको लॉन्ग टर्म के अंदर इसको रखना है तो भी आप अंडर सब्सक्राइब में, में इन्वेस्ट मत कीजिए। जब वो लिस्ट हो जाए तो फॉर एग्जांपल फिफ्टीन हंड्रेड का IPO जब लिस्ट होने जाएगा तो वो होगा थर्टीन हंड्रेड, फोर्टीन हंड्रेड किसी पे भी, तो आप उस वक्त उसे खरीद लीजिएगा तो आपको कम पैसे में वो मिल जाएगा। सो ये चीज़ हमको देखना चाहिए। आप सब्सक्रिप्शन स्टेटस कैसे देखते हैं, तो मैं आपको उसके लिए आपको बताऊंगा कि एक वेबसाइट है चित्तौड़गढ़ करके, उसमें हम सब्सक्रिप्शन स्टेटस देख सकते हैं किसी भी IPO का। तो यहाँ पे मैं जैसे डाल रहा हूँ किसी एक IPO का, लेट से I R C T C IPO subscription status, subscription status. तो जब मैं ये सर्च करूँगा गूगल पे तो यहाँ मुझे बहुत सारी वेबसाइट दिख रही है, लेकिन आप इसमें सबसे पहले देख सकते हैं कि चित्तौड़गढ़ ऑलरेडी आ गया है और ये सब्सक्रिप्शन स्टेटस जो लिखा हुआ आ रहा है, इस पर मैं जाके क्लिक करूँगा तो मुझे IPO सब्सक्रिप्शन स्टेटस इसका पता चल जाएगा आईआरसीटीसी का। तो अभी ये ऑलरेडी क्लोज्ड हो चुका है तो उसका फाइनल जो स्टेटस था वो पता चल जाएगा। तो इस तरह से आप यहाँ पे जब भी कोई ओपन IPO है या क्लोज्ड हो चुका है, सबका सब्सक्रिप्शन स्टेटस चित्तौड़गढ़ की वेबसाइट पे देख सकते हैं। Now coming back to our topic, तो आपने देख लिया किस तरह हम सब्सक्रिप्शन देख सकते हैं। अब एक और चीज़ आपको हमेशा याद रखनी कि ओवर सब्सक्रिप्शन का मतलब ये नहीं है कि लिस्टिंग गेन शॉर्ट शॉर्ट है, ये डिपेंड करता है। जैसे आप यहाँ पे मैं एक एप्टस वैल्यू हाउसिंग का आपको एग्जांपल दूंगा। लिस्टिंग 17.20 टाइम्स हुई थी, जिसमें रिटेल इंडिविजुअल 1.35 टाइम्स ही था, तो ऑलमोस्ट लाइक 70% चांस था कि आपको मिलेगा और ऑलमोस्ट सबको मिला भी। अब उसमें क्या हुआ कि जब ये लिस्ट हुआ तो 333 पे हुआ, यानी कि आपको 5.67% के लॉस पे लिस्ट हुआ। तो ये ज़रूरी नहीं है, बट एटलीस्ट हम ये कह सकते हैं कि चलो इतना ज़्यादा कम पे भी नहीं हुआ है एंड ऑलरेडी ओवर सब्सक्राइब्ड है, तो कई लोग ऐसे हैं जिनको अलॉट नहीं हुआ तो वो मार्केट से लेना चाहेंगे, तो हो सकता है फ्यूचर में ये बढ़े। तो वो चीज़ है कि हम अगर टेन टाइम्स फिफ्टीन टाइम्स दिखता है कोई तो हम एक रिस्क ले सकते हैं, लेकिन एक से कम है या पाँच से भी कम है तो पाँच से टम, कम टाइम्स वाले में भी रिस्क होता है आपको कि आपको लेना नहीं चाहिए मेरे हिसाब से। अब यहाँ पे आप देखें नुवोको विस्तास, तो नुवोको का जो IPO है वो यहाँ पे 1.7 टाइम्स टोटल हुआ था। तो अब यहाँ पे आप देखेंगे तो ये ऑलरेडी 15% लॉस पे लिस्ट हुआ। तो कंपैरेटिवली अगर आप देखेंगे तो हमें जितना ज़्यादा सब्सक्राइब है उतना कम चांसेस है कि उसकी लिस्टिंग लॉस पे हो और ज़्यादा चांस है कि वो गेन पे लिस्ट हो। तो उस हिसाब से आपको क्या करना चाहिए, listinggain हमेशा यही देखना चाहिए कि ओवर सब्सक्राइब्ड है और काफ़ी डिसेंट टाइम है, एटलीस्ट टेन टाइम्स हो तो I would say कि ये एक हार्ड एंड फास्ट रूल बना लीजिए कि टेन टाइम्स से ज़्यादा पे ही मैं अलाउड करूँगा। अब कैसे हम इंक्रीज़ कर सकते हैं चांसेस, तो हमने पहले भी डिस्कस किया है ये। जैसे आप यहाँ पे देखेंगे फोर्टी सिक्स टाइम्स ये जो सी ए एम एस का शेयर था ये टोटल सब्सक्राइब हुआ, लेकिन रिटेल इंडिविजुअल कैटेगरी में ये सिर्फ five point five four times हुआ। तो उससे क्या हुआ कि आपका चांस है ट्वेंटी परसेंट के आपको मिलेगा, जबकि overall it is like two percent chance of getting. तो आप समझ सकते हैं। तो यहाँ पे क्या हुआ कि एक और तरीका होता है, जैसे आप ज़्यादा दो लाख से ज़्यादा का अगर आप अप्लाई करते हैं तो उसके अंदर एक चांस रहता है कि आपको ऑलमोस्ट एक लॉट तो मिल ही जाएगा। ये इस तरह का कुछ आ, आपकी कैटेगरी जो है वो रिटेल इन्वेस्टर की जगह वो बड़े इन्वेस्टर में आ जाती है। अगर दो लाख से ज़्यादा का आप IPO में लगा रहे हो पैसा तो, तो उसमें आपको फिर थोड़ी गारंटी रहती है कि आपको कुछ हिस्सा शेयर, कुछ लॉट या एक लॉट मिनिमम तो मिलेगा। दूसरा है कि मल्टीपल डीमेट जो अलग-अलग पैन कार्ड से लिंक्ड हो उससे लगा है, मतलब ऐसा नहीं कि आपके पास खुद के तीन डीमेट है तो आप तीनों से लगा रहे हैं, नहीं। आपके फैमिली में जैसे चार लोग हैं, आप, आपका ब्रदर या सिस्टर, मदर और फादर, तो उन लोगों के लिए क्या कर सकते हैं कि आप उन चारों के अलग-अलग डीमेट अकाउंट बनाइए जो उनके पैन कार्ड से लिंक हो और उन चारों से अप्लाई कर सकते हैं। तो उसमें क्या होगा कि there is four times more chances, या इवन अगर आपके पास दस दोस्त है और इतना पैसा है कि आप सबके इससे लगा सकते हैं, सबके पैन कार्ड से, और आपको ट्रस्ट है उन फ्रेंड्स पे कि आपका पैसा जो आप इन्वेस्ट कर रहे हैं उनके डीमेट से, तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो आप उनका यूज़ कर सकते हैं। मतलब बेसिकली बहुत सारे पैन कार्ड यूज़ करके आप अप्लाई करेंगे तो आपका chances of getting an allotment बढ़ जाएगा। फाइनल है कि subscribed in with to IPO with less subscription in retail category, जो मैंने अभी यहाँ पे समझाया। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरह हम अपना IPO के चांसेस बढ़ा सकते हैं। नाउ इस video में इतना ही था फ्रेंड्स। आपको ये video कैसा लगा प्लीज़ इसको कमेंट करके बताएं, मेरे video को लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, ताकि और भी लोग इसका बेनिफिट ले पाए। एंड इसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें, सो that in future जब भी मैं कोई नया video IPO से रिलेटेड या स्टॉक से रिलेटेड या और भी कुछ Stock market या इवन किसी बिजनेस स्ट्रेटेजी से रिलेटेड बनाऊँ तो आपको उससे मैं कोई आप उसको मिस ना करें। So thank you very much.